का चांस बढ़ जाता है स्प्लेनेक्टोमी होने से, ठीक है, खासकर कैप्सुलेटेड ऑर्गेनिजम्स। ये है पेनक्रियास, पेनक्रियास का ये है तुम्हारा अनसिनेट प्रोसेस, ध्यान से देखना, ये अनसिनेट प्रोसेस, <coughs> ये उसका हो गया हेड, ये उसका हो गया neck part, this is the body and this is the tail. तो टेल ऑफ पेनक्रियास में क्या है, आइलेट्स ऑफ लैंगरहैंस। यहाँ पे क्या है, आइलेट्स ऑफ लैंगरहैंस, ऐसे लैंगरहैंस ने यहाँ पे खोजा था। अगर हम कोई दवाई देते हैं और ये वाला जो सेल से ये पूरा खत्म हो जाता है तो क्या हो जाएगा, टाइप वन Diabetes मेलाइटस। क्यों? क्योंकि इंसुलिन का सिक्रीशन खत्म हो जाएगा। अगर हम कोई स-, कोई दवाई दिए, जैसे स्ट्रेप्टोजोसिन का बात किए थे, तो उसको अगर हम देते हैं तो क्या करेगा, वो डिस्ट्रॉय करना शुरू करेगा। साथ में हम लोग प्रोटेक्टिव नेचर के कारण निकोटिनामाइड देके इसको हम लोग बचा सकते हैं। तो अस्सी परसेंट सेल क्या हो जाएगा, खत्म हो जाएगा, ट्वेंटी परसेंट बच जाएगा। तो मेरा कैसा Diabetes हो जाएगा, type two diabetes. Type two diabetes का मतलब क्या हुआ कि मेरे को इंसुलिन बाहर से देने की जरूरत नहीं है, कुछ सेल्स है ट्वेंटी परसेंट जो इंसुलिन बना रहा है, ठीक है। So it will be a reversible thing. Next system के बारे में हम लोग बात कर रहे थे, जिसमें हम लोग सिंपैथेटिक सिस्टम का बात किए, पैरासिम्पैथेटिक का बात किए, ठीक है। तो हम लोग बताए थे क्लासिकल एग्जाम्पल कि हम हैं यहाँ पे, ठीक है, और मान लो कि this lady actually उसका कुत्ता का जो पूंछ है उस पर पैर दे दी है ना, या कोई वाइवा देने जा रही है तो क्या हो जाएगा उसका हार्ट रेट जो है, ये रहा उसका हार्ट, क्या हो जाएगा, फास्ट हो जाएगा, वेरी वेरी फास्ट, ठीक है। सारे सिक्रीशंस क्या हो जाएंगे, कम हो जाएंगे, और क्या बढ़ जाएगा, स्वेटिंग बढ़ जाएगा, पसीना आने लगेंगे, पसीना आने लगेगा, ठीक है। तो स्वेटिंग इंक्रीज करेगा, rest all secretion will go down, ठीक है। सिक्रीशंस क्या हो जाएंगे, कम हो जाएंगे, ग्लैंड्स काम करना बंद कर देगा, ठीक है, हार्ट बीट बढ़ जाएगा, है ना, पसीना आएगा, प्यूपिल क्या होगा, प्यूपिल डायलेट हो जाएगा। तो ये सारा काम किसका है, एड्रेनालिन का काम है, एड्रेनालिन का काम है, नॉर एड्रेनालिन का काम है, ठीक है। तो ये कौन से सिस्टम में पाया जाता है, सिंपैथेटिक सिस्टम में। इसमें पाया जाता है सिंपैथेटिक सिस्टम। तो इसका काम कंजर्वेटिव है क्या? नहीं, एकदम नहीं। कंजर्वेटिव किसका काम है, हमारा पैरासिम्पैथेटिक सिस्टम का। इंसुलिन प्रॉपर, तो it was a polypeptide hormone, right? Well, main function is to was the conserve energy and the main role was in the fed state, ठीक है। इक्यावन अमाइनो एसिड सब हम लोग पढ़ लिए थे। फास्ट एंड फेड स्टेट दोनों एक साथ कॉम्बिनेशन में काम करता है। बीटा सेल ऑफ पैनक्रियाज में होता है तो बता दिए थे, और सम फिश में ब्रॉकमैन बॉडी में होता है जो उतना इंपॉर्टेंट नहीं है। ये तुम्हारा यहाँ से निकल रहा है तुम्हारा एमआरएनए, एमआरएनए सेल से बाहर निकला, एमआरएनए निकल के कहाँ जाएगा तुम्हारा, राइबोसोम में जाएगा, वहां से तुम्हारा पॉलीपेप्टाइड बनेगा, ठीक है। और ये जो पॉलीपेप्टाइड है इस तरह से दिखेगा देखने में, ठीक है। और ये पॉलीपेप्टाइड क्या हो जाएगा, उसको उसका नाम क्या है, प्री प्रो इंसुलिन। और ये जो है वो 110 अमाइनो एसिड का होता है, जिसमें 24 अमाइनो एसिड जो सिग्नल पेप्टाइड है वो उससे खत्म हो जाएगा, बनेगा क्या, प्रो इंसुलिन। प्रो इंसुलिन बन जाएगा तो 86 अमाइनो एसिड का बन जाएगा, ठीक है।
मतलब 24 माइनस हो जाएगा कितना से, 110 से। अब क्या होगा तुम्हारा एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम है ये, तो ये रफ है, रफ एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम क्यों बोले हम, इसमें राइबोसोम अटैच्ड है इसीलिए। 3 डाइसल्फाइड बॉन्ड ऐड हो जाएगा कहाँ पे, रफ एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम में, और फिर वो कहाँ चला जाएगा, गोल्गी बॉडी, जीबी, ठीक है। गोल्गी बॉडी में जाके क्या हो जाएगा, प्रोइंसुलिन का, प्रोइंसुलिन का तुम्हारा सेकंड पोजीशन पे क्लीवेज होगा, वहाँ से वो इंसुलिन बनेगा और सी पेप्टाइड बनेगा। अगर एंडोजिनस इंसुलिन का हम बात करते हैं तो हम इसी पेप्टाइड का मेजर करके हम इंसुलिन का क्वांटिटी हम पता कर सकते हैं। अगर, अगर हम लोग नॉर्मली इंसुलिन अगर देखना चाहते हैं तो हम लोग एलिजा किट से देखते हैं, ठीक है। इसका कॉस्ट 50,000 के आसपास होता है, इसीलिए हम लोग इतना महँगा जाँच नहीं करके नॉर्मल सी पेप्टाइड देख लेते हैं, ठीक है। तो वो इनडायरेक्टली शो करता है। तो इंसुलिन सिक्रेटागॉग से तो इसका मैकेनिज्म ऑफ एक्शन जितना भी होता है वो हम लोग ऐसे पता करते हैं। इंसुलिन रिलीज का ये प्रोसेस है, ठीक है। कोई भी खाना तुम खाया, रोटी चावल चूड़ा या जो भी चीज तुम खा रहे हो अभी, ठीक है, मानो इसमें कार्बोहाइड्रेट होता है, तो ब्लड में क्या आएगा, ग्लूकोज आएगा। अंदर कैसे जाएगा, ग्लूट फोर से जाएगा, ग्लूट फोर से चला गया अंदर, वहाँ से बना ग्लूकोज से क्या बना, glucose six phosphate. Glucose six phosphate से तुम्हारा बन के फिर कहाँ जाएगा वो, माइटोकॉन्ड्रिया में, वहाँ से क्या आएगा, पैसा, क्या आएगा, एटीपी। सेल क्या करेगा, पोटेशियम चैनल जो था वो लगातार क्या कर रहा था, पोटेशियम को बाहर फेंक रहा था, उसको बाहर जाने से रोक देगा कि नहीं मत जाओ मेरे पास पैसा है, रुक जाएगा। सेल में क्या होगा, पोटेशियम का लेवल बढ़ जाएगा, पोटेशियम का लेवल बढ़ जाएगा तो उससे क्या होगा, पोटेशियम क्या करेगा, यहाँ पे कैल्शियम चैनल को क्या कर देगा, ओपन कर देगा कि पोटेशियम बाहर नहीं जाएगा तो क्या आएगा, कैल्शियम अंदर, तो कैल्शियम आ गया अंदर, ठीक है। अब देखो यहाँ पे मेरा पहले से क्या बना हुआ था, यहाँ पे ये क्या हम दिखाना चाह रहे हैं यहाँ पे वेसाइकल्स में, अभी हम लोग क्या बोल रहे थे, इंसुलिन, राइट। तो इंसुलिन क्या करेगा, इस वेसाइकल में जाके अटैच करेगा और इंसुलिन को यहाँ पे एक्सप्रेस कर देगा और हमारा release of the insulin, insulin बाहर आ जाएगा। इंसुलिन हमारा पहले से बना हुआ था, गोल्गी बॉडी से बना के निकाले थे हम लोग, देखो यहाँ पे इंसुलिन बन गया था, इसको हम लोग वेसाइकल्स में जमा करके स्टोर करके रखे हुए थे, ये वाला, ठीक है। फिर यहाँ पे वो रिलीज हो जाएगा इंसुलिन हमारा, ठीक है, साथ में सी पेप्टाइड भी रिलीज हो जाएगा, ठीक है, इंसुलिन और सी पेप्टाइड। तो सी पेप्टाइड का मेजर हम लोग करेंगे, ठीक है। So glucose enter the beta cells of pancreas and undergo glycolysis and TCA cycle in the mitochondria. उससे क्या हो जाएगा, एटीपी कंसंट्रेशन बढ़ जाएगा, एडीपी से क्या बन जाएगा, एटीपी। ये एक साइकिल चलता है एटीपी और एडीपी वाला, ठीक है, एडीपी का साइकिल ये इसमें कन्वर्ट होता है, फिर ये इसमें कन्वर्ट होता है। ये ज्यादा एनर्जेटिक है कि इसमें से ट्राइफॉस्फेट है, ये कम एनर्जेटिक क्योंकि इसमें डाइफॉस्फेट है। तो जब एटीपी बाय एडीपी का कंसंट्रेशन बढ़ जाएगा तो क्या हो जाएगा तुम्हारा पोटेशियम चैनल क्या हो जाएगा, इनहिबिट हो जाएगा, बोलेगा रुक जाओ रुक जाओ। क्या होगा, पोटेशियम का कंसंट्रेशन इनसाइड द सेल बढ़ जाएगा, बढ़ जाएगा तो क्या होगा, वो क्या करेगा, जब पोटेशियम बढ़ जाएगा तो क्या होगा, increase in the positivity inside the cell, वो करेगा डीपोलराइजेशन। उससे क्या हो जाएगा, opening of the voltage gated calcium channel, और कैल्शियम आने से क्या हो जाएगा, फ्यूजन ऑफ द वेसाइकल जिसमें तुम्हारा इंसुलिन था, और release of the insulin. Factors regulating insulin secretion क्या क्या हो सकता है भाई? तो हमारा अमाइनो एसिड, देखो कोई भी खाना खाओगे तुम, प्रोटीन खाओगे तो अमाइनो एसिड आएगा, कार्बोहाइड्रेट खाओगे तो ग्लूकोज आएगा, फैट खाओगे तो फैटी एसिड आएगा। वो क्या करेगा, बीटा सेल को जाके स्टिमुलेट करेगा, ठीक है, कि भाई हम बीटा सेल आ गए हैं, तो बीटा सेल बोलेगा भाई सुनो इंसुलिन को सिक्रेशन करवा दो, खाना आ गया मेरा। तो इंसुलिन का निकलने का सबसे बड़ा इंपॉर्टेंट फैक्टर क्या है, खाना। तो डाइटरी जो भी हम लोग खाते हैं तो सीधा इंसुलिन क्या होता है, रिलीज होता है, ठीक है। और जब रिलीज हो जाएगा तो बोलेगा अरे भाई कितना रिलीज करवाओगे, बस बंद करो, खाना थोड़ा सा ही आया था, बंद करवा देगा ये। लेकिन इंसुलिन के साथ और क्या निकल रहा है, अमाइलिन। बताए थे इंसुलिन के साथ क्या निकलता है, अमाइलिन। कहाँ से, बीटा सेल से। वो इसको क्या करेगा, स्टिमुलेट करेगा, ठीक है। और साथ में क्या करेगा, इंसुलिन जैसे ही निकला और इसको इनहिबिट करने की कोशिश करेगा, वहीं अल्फा सेल था, अल्फा सेल क्या बोलेगा कि देखो भाई हम तो ग्लूकागॉन मतलब मेरे पास है, अब खाना वाना आ गया है तो इंसुलिन जो है वो मतलब बस बंद हो जा रहा है, खाना मतलब ज्यादा नहीं निकल रहा है, खाना लेकिन बहुत आ रहा है, तो ग्लूकागॉन मतलब अल्फा सेल क्या बोलेगा, हम ग्लूकागॉन रिलीज करना है। तो यहाँ अमाइलिन और ग्लूकागॉन एक जैसे काम करता है, बीटा सेल ऑफ पैनक्रियास को क्या करता है, स्टिमुलेट करता है, ठीक है। ये सब कौन देख रहा था, दबदबा वाला cell, D cell. D cell बोलेगा भाई तुम लोग दोनों ना बहुत झगड़ा कर रहे हो, ठीक है ना। तो बीटा सेल और अल्फा सेल को क्या करेगा, जाके इनहिबिट कर देगा, सोमैटोस्टैटिन रिलीज करवाएगा और सब कुछ बंद कर देगा, बोलेगा और हम काम नहीं करने देंगे तुम लोग, ठीक है। सिंपैथेटिक पैरासिम्पैथेटिक की चीज हम बता ही दिए थे, ये एक्सपेंस ऑफ एनर्जी करवाएगा, ये कंजर्व एनर्जी करवाएगा, ठीक है। यहाँ पे हम बताए थे इंसुलिन काम कैसे करता है, तो यहाँ पे कैसे होता है, ये तुम्हारा tyrosine kinase receptor, this is the tyrosine kinase receptor जो टू अल्फा और टू बीटा और एक सिंगल सॉरी एक एसएस बॉन्ड से बनता है, ठीक है। वो तुम्हारा ग्रोथ रिसेप्टर बाइंडिंग प्रोटीन से जाके क्या करेगा, बाइंडिंग अंदर में बाइंड रहता है, उसका ये क्या कराएगा, फॉस्फोराइलेशन करवाएगा। और ये फॉस्फोराइलेशन करके क्या होगा, रास एक्टिवेट होगा, वहां से क्या बनेगा, राफ एक्टिवेट होगा, मैफ, इस सब का नाम याद नहीं रखना है तुमको, बस जान के रखो करता क्या है, ये करता है ग्रोथ और सेल प्रोलिफरेशन। ये पाथवे में अगर रास रैफ का पाथवे में चला गया तो वो क्या करेगा, ग्रोथ और सेल प्रोलिफरेशन। और अगर तुम्हारा इंसुलिन रिलीज सबस्ट्रेट जो होता है उसमें तुम्हारा अगर मान लो जाके उसको एक्टिवेट करता है तो आर एस वन क्या करेगा, एक्टिवेट कर देगा, और यहाँ पे तुम्हारा पी आई थ्री के और ए के टी वाला मॉडल काम करना स्टार्ट कर देगा। और उससे पता है क्या होगा, इससे देखो यहाँ ग्लूकागॉन, लिपिड और प्रोटीन उसका सिंथेसिस होना स्टार्ट हो जाएगा।
तो यहाँ पे क्या हो रहा है, ग्लाइकोजेनेसिस, है ना। यहाँ पे देखो लिपिड का जनरेशन हो रहा है, तो इससे क्या हो रहा है, तुम्हारा क्या हो रहा है, मतलब ग्लूकोज का लेवल क्या हो जा रहा है, कम हो जा रहा है। तो इंसुलिन का काम क्या है, ग्लूकोज का लेवल को ब्लड से कम करना। याद रखना, इंसुलिन का काम क्या है, ग्लूकोज का लेवल को ब्लड से कम करना, ठीक है, काटने वाला। उसी तरह एक और मॉलिक्यूल था कैल्सीटोनिन, सुनने में नाम देखने में एक जैसा लगता है, लास्ट में इन है, देख रहे हो, लास्ट में इन है, अंदर करता है, ठीक है। तो कैल्सीटोनिन का काम क्या है, ये ब्लड से कैल्शियम को अंदर करता है, कम करता है, मतलब ब्लड में कैल्शियम क्या करेगा, कम करेगा। कहाँ ले जाएगा, टिश्यू के अंदर। तो ब्लड में कैल्शियम कम कौन करता है, कैल्सीटोनिन। और वैसे ही तुम्हारा इंसुलिन का भी वही काम है, ग्लूकोज को ब्लड में कम करेगा कौन, इंसुलिन। तो इंसुलिन का डिफरेंस क्या हो जाएगा, ब्लड वेसल्स में ग्लूकोज का संख्या बढ़ जाएगा। उसी तरह से जब ये एकेटी जो तुमको बताए थे अभी स्टिमुलेट हो जाता था, तो ये ग्लूट का ग्लूट ग्लूकोज ट्रांसपोर्टर फोर और टू, इसका वेसाइकल को क्या करेगा, स्टिमुलेट करेगा। और स्टिमुलेट करके कहाँ करेगा, एक्सप्रेस करेगा तुम्हारा रिसेप्ट इसमें मेम्ब्रेन में, ठीक है, मेम्ब्रेन में एक्सप्रेस करेगा, उससे ग्लूट फोर का ट्रांसलोकेशन हो गया, तो ये क्या करेगा, ज्यादा काम करेगा, ठीक है, और इससे तुम्हारा सेल के अंदर में ग्लूकोज ज्यादा अंदर आएगा, ठीक है, ग्लूकोज क्या होगा, ज्यादा अंदर आएगा। समझ में आ रहा है, आगे बढ़ते हैं, ठीक है, ये तो हम समझा ही दिए अभी, ठीक है। इंसुलिन काम कैसे करता है, तो ग्लूकोज से क्या बनता है हमारा, ग्लूकोज सिक्स फॉस्फेट, और ग्लूकोज सिक्स फॉस्फेट से क्या बनता है, glycogen, by the name of glycogen synthase. तो इंसुलिन क्या करेगा, हम क्या बोले थे, ग्लाइकोजन का सिंथेसिस को बढ़ाएगा, तो ये दोनों एंजाइम को क्या करेगा, प्रमोट करेगा। और ग्लाइकोजन का जो ब्रेकेज है, फॉस्फोराइलेकाइनेज से क्या करता है, ब्रेक हो जाता है ग्लाइकोजन ग्लूकोज में, उसको इनहिबिट कर देगा, ठीक है। उससे लिपिड में क्या करेगा, लिपिड में देखो ग्लूकोज एसिटाइल कोलिन बनता था ग्लाइकोलाइसिस में, ठीक है, और यहाँ पे जब टीएजी होता है वो एसिटाइल कोलिन से बनती है ऐसे, राइट, एसिटाइल कोएंजाइम कार्बोक्सिलेज। तो इंसुलिन क्या करेगा, तुम्हारा ट्राइग्लिसराइड का फॉर्मेशन को प्रमोट करेगा, लेकिन उसका जो ब्रेकडाउन है उसको क्या करेगा, इनहिबिट करेगा। तो इसको प्रमोट कौन करेगा, इसको प्रमोट कौन करेगा, ग्लूकागॉन, उल्टा काम। तो ग्लूकागॉन का काम क्या है, रिवर्स ऑफ इंसुलिन। तो insulin is inversely proportional to number one amylin is inversely proportional to, और एक क्या था, ग्लूकागॉन। समझ रहे हो? आगे बढ़ते हैं। Stimulate the ribose to synthesis the protein and the inhibit the protein degradation. तो increase expression of GLUT2 और GLUT4 in the muscle and adipose tissue, ठीक है, अभी बताए थे सेल प्रोलिफरेशन करता था, ग्रोथ करता था, बताए थे तुमको। यहाँ पे जो ये पाथवे बताए थे बहुत कॉम्प्लेक्स पाथवे देखने में लग रहा था हम लोग को, ये वाला पाथवे रास एंड रैफ का पाथवे, तो इससे क्या हो रहा था, सेल प्रोलिफरेशन एंड ग्रोथ हो रहा था ये वाला, राइट।
आगे बढ़ते हैं, ठीक है। और तुम्हारा क्या करता था, insulin causes hypokalemia by the pushing of the entry of the potassium into the cells, ठीक है। तो उससे क्या होता था, पोटेशियम का लेवल कम हो जाता था और insulin increase the release of glucagon, ठीक है। तो ये सब हम लोग डिस्कस किए थे और हम लोग यहाँ पे बोले थे कि हम लोग इंसुलिन प्रिपरेशंस को पढ़ेंगे। अब हम लोग नए स्लाइड में जा रहे हैं, ठीक है। यहाँ तक किसी को कोई दिक्कत, you can ask, anyone has any problem you can ask, you can unmute yourself and say. यहाँ तक हम लोग डिस्कस कर चुके थे, अब हम लोग आगे डिस्कस करने जा रहे हैं। You have 1 minute break, you can ask. Dheeraj, कितने आए टोटल पार्टिसिपेंट अभी तक? Uh, can anyone can say कितने पार्टिसिपेंट अभी तक ज्वाइन किए हैं?
Twenty five sir.
35,
Twenty five.
25, okay चलो। किसी को कोई डाउट होगा तो पूछ सकता है। ओके, तो विदाउट वेस्टिंग,
Sir one minute sir. Metformin यहाँ पर किस तरह से एक्ट करता है सर?
हाँ, मेटफॉर्मिन जो है, मेटफॉर्मिन, मेटफॉर्मिन यहाँ पे काम नहीं करता है। मेटफॉर्मिन, आ, एक जो उसका काम करने का जो तरीका है वो A M P A, A M P K है ना, ये तुमको पढ़ना होगा, अभी हम बताएँगे भी। इस यहाँ पे काम करता है एक्चुअली, इस रिसेप्टर पे, ठीक है, इस काइनेज पे काम करता है। और वो क्या करता है मेटफॉर्मिन, जैसे तुमको हम दिखाते हैं मेटफॉर्मिन कैसे काम करता है। ये है तुम्हारा लिवर, क्या है मान लो ये लिवर है, तो लिवर में, हाँ, तो लिवर में तुम्हारा जाएगा लैक्टिक एसिड, लैक्टिक एसिड या अमाइनो एसिड, ठीक है, और उससे क्या बनेगा तुम्हारा, इससे तुम्हारा बनेगा ग्लूकोज, ठीक है।
लिवर।
मान लो ये प्रोसेस चल रहा है हमारा, ठीक। जो मेटफॉर्मिन है वो क्या करेगा, इसको स्टिमुलेट करेगा एएमपीए को, और क्या करेगा, ये जो तुम्हारा कन्वर्जन हो रहा है, हाँ एएमपी के, हाँ ये काइनेज रिसेप्टर है, ठीक है, एक तरह का फॉस्फोराइलेशन करवाता है, इसके बारे में हम बताएँगे अभी कुछ देर बाद, ठीक है।
एएमपीए एक रिसेप्टर है सर, ये एएमपी के जो है
साथ में जो बहुत इंपॉर्टेंट है इसको जान लो कि ये जो कन्वर्जन है, जो अमाइनो एसिड से जो तुम्हारा ग्लूकोज बनता है या फिर लैक्टिक एसिड से तुम्हारा जो ग्लूकोज बनता है, ये कन्वर्जन को क्या करेगा, रोक देगा। इसका मतलब क्या हो गया, ब्लड में लैक्टिक एसिड क्या हो जाएगा, बढ़ जाएगा, ठीक है।
स्टॉप करेगा,
तो मेटफॉर्मिन, तो मेटफॉर्मिन जो है वो लैक्टिक एसिडोसिस करवाता है, ये उसका साइड इफेक्ट है, इसीलिए मेटफॉर्मिन में के पहले फेनफॉर्मिन आता था, फेनफॉर्मिन, ठीक है।
इंक्रीज कर जाएगा।
तो फेनफॉर्मिन जो है वो सीवियर लैक्टिक एसिडोसिस बनाता था, इसलिए वो बैंड हो गया है, ठीक है। तो यहाँ पे मेटफॉर्मिन ये दो तरह से काम करता है, एक तो एएमपीके को क्या करेगा, बंद करेगा, ठीक है, और, और तुम्हारा यहाँ पे इसका कन्वर्जन को रोकेगा। हम लोग अभी डिस्कस करेंगे कुछ देर बाद, तो डोंट वरी।
Okay sir.
चलो अब स्टार्ट करते हैं। Right, give me a second, we'll start with the red, right? Chalo, diabetes, I let's start again. A, a simple, uh, uh, summary, right? Defect in the insulin, it will be, uh, an <coughs> de-, uh, defect in the insulin because insulin is an anabolic. Anabolic का मतलब क्या होता है? कंजर्वेटिव वाला, ठीक है, कंजर्व करता है। तो एनाबॉलिक प्रोसेस इंसुलिन करता था, लेकिन अगर इंसुलिन का क्या हो जाएगा, डिफेक्ट हो जाएगा, डेफिशिएंसी हो जाएगी, तो कैटाबॉलिक क्या हो जाएगा, प्रोसेस बढ़ जाएगा, ठीक है। इसका मतलब ग्लाइकोजन क्या होगा, टूटेगा, ठीक है, और ग्लूकोनियोजेनेसिस होने लगेगा, लाइपोलाइसिस हो जाएगा, फैट क्या होगा, टूटेगा, और लाइपोलाइसिस होगा तो यहाँ पे कीटोजेनेसिस भी हो जाएगा, मतलब ketone body formation, ketone body formation, ठीक है। और ये जितनी भी चीजें होंगी उससे क्या होगा, तुम्हारा हाइपरग्लाइसीमिया, मतलब अभी मैंने बताया, ये मान लीजिए आपका लीवर है और यहाँ पे तुम्हारा अमाइनो एसिड टूट रहा है, तो उससे क्या हो जाएगा, तुम्हारा ग्लूकोज बनने लगेगा। तुम बोलेगा अरे अमाइनो एसिड से ग्लूकोज बनता है, एकदम बनता है, ठीक है। इसी को हम लोग बोलते हैं क्या, ग्लाइकोनियोजेनेसिस, कि ग्लूकोज को बनाने का नया नया तरीका कहाँ होता है, लीवर में होता है, ठीक है। ग्लाइकोजेनोलाइसिस मतलब क्या होता है, यहाँ पे लीवर में ग्लाइकोजन स्टोर होता है, तो ठीक है, तो जब यहाँ पे स्कार्सिटी दिखाएगा कि नहीं नहीं यहाँ तो ग्लूकोज है ही नहीं हमारे पास, क्या होगा, वो क्या करेगा, ग्लाइकोजन से अपना रिजर्व को तोड़ के वो ग्लूकोज बना देगा, ठीक है। तो ये होता है तुम्हारा defect in the insulin. Insulin के एब्सेंस से ये सब काम होता है। इंसुलिन इज द बॉस, ठीक है, हंड्रेड ईयर्स ओल्ड, याद रखना ये बात, ठीक है, बॉस। अब देखो टाइप्स ऑफ Diabetes, कितने तरह के Diabetes होते हैं, चार तरह के होते हैं। वेरी गुड, किसी ने बताया था, धीरज ने बताया था कि चार तरह के Diabetes होते हैं। तो पहला जो होता है वो टाइप वन होता है, दूसरा जो होता है टाइप टू होता है, तीसरा जो टाइप थ्री, चौथा होता है टाइप फोर। सर ये क्या बता दिए, तो हम भी समझ सकते, कोई भी बोल सकता है एक दो तीन चार, नहीं, ध्यान से देखना। टाइप फोर Diabetes मेलाइटस जो होता है उसको हम जेस्टेशनल Diabetes मेलाइटस भी बोलते हैं। इसका मतलब क्या हो गया, जो प्रेगनेंसी के समय में होता है, ठीक है। टाइप टू Diabetes मेलाइटस जो होता है उसमें इंसुलिन एक्चुअली प्रेजेंट है बॉडी में, ठीक है, तो हमको बाहर से इंसुलिन बहुत रेयर केस में देना होता है, ठीक है। टाइप थ्री Diabetes मेलाइटस जो होता है उसमें लगभग मिनिमम कम से कम 50 टाइप्स ऑफ DIABETES लिखा हुआ है। जैसे तुम लोग सुने होंगे, ये नाम तो बहुत फेमस है, क्या नाम है? मोडी, ठीक है। तो इसका मतलब क्या हुआ, ये क्या है? This is nothing but a, a typical genetic type of modification which leads to classical condition of diabetes mellitus. ये बात ध्यान से रखना, ठीक है। बहुत सारे होते हैं मिसलेनियस, बहुत सारे होते हैं, बहुत सारे ड्रग इंड्यूस्ड भी होते हैं, बहुत तरह का होता है, तो उसको डिटेल में तुमको हम दे देंगे, ठीक है। वो बस याद करना होता है कि जान के रखना कि ये सब भी होता है, उतना डिटेल में आपको नहीं पढ़ना है। Type 1 diabetes mellitus very important, उसका ट्रीटमेंट क्या होगा? ड्रग ऑफ चॉइस इंसुलिन, बताए इज द बॉस, ठीक है। जेस्टेशनल प्रेगनेंसी के समय में अगर DIabetes मेलाइटस होता है तो ड्रग ऑफ चॉइस क्या है? इंसुलिन। का है? Because it can not cross the placenta और बेबी में हाइपोग्लाइसीमिया नहीं करेगा। बाकी जो कुछ ड्रग्स है वो क्या करेगा? प्लेसेंटा क्रॉस करेगा और वहाँ बेबी में हाइपोग्लाइसीमिया कर सकता है, उसका ब्रेन का जो मैच्योरेशन है उसको रोक सकता है, ठीक है। और कुछ दवाइयाँ हैं जैसे मेटफॉर्मिन जो है, जो हम लोग अभी डिस्कस भी कर रहे थे, उसको हम लोग जेस्टेशनल DIabetes मेलाइटस में कभी-कभी देते भी है, बट ड्रग ऑफ चॉइस कौन है? इंसुलिन, ठीक है। और ग्लाइबुरिन जो है उसको भी देते हैं, बट नॉट सो इंपॉर्टेंट, अभी वो सब पाइपलाइन में है, उसके बारे में ज्यादा डिस्कस नहीं करेंगे। टाइप 1 DIabetes मेलाइटस जो है ये एब्सोल्यूट डिफिशियंसी ऑफ इंसुलिन है, right, because the beta cells are completely destroyed. It is an auto immune और एक्सपेरिमेंटली इंड्यूस्ड टाइप, ठीक है। बताए थे एलोक्सॉन ही होता था, बताए थे पिछले क्लास में, एलोक्सॉन था, स्ट्रेप्टोजोसिन था, ठीक है ना। उससे हम लोग अगर मान लो डायरेक्ट दे दिए एक्सपेरिमेंट में तो क्या हो जाएगा? बीटा सेल पूरा क्या हो जाएगा? खत्म, पूरा खत्म, पूरा खत्म हो जाएगा तो इंसुलिन कौन बनाएगा? कोई नहीं, तो इंसुलिन डेफिशिएंसी हो जाएगी, तो उसका ड्रग ऑफ चॉइस क्या होगा? इंसुलिन। उसमें हम लोग आजकल इंसुलिन का भाई कौन सा? अमाइलिन एनालॉग, अमाइलिन भाई है उसका, उसके साथ रिलीज होता है, तो उसका हम लोग एनालॉग बना लिए, प्रामलिनटाइड। देखो नाम देखो, टाइड है इसमें, बार बार बोल रहे हैं टाइड है, देख ध्यान से देखना, कंफ्यूज मत करो, ठीक है। प्रैमलिनटाइड, ठीक है। और अल्फा ग्लूकोज, ग्लूकोसिडेज इनहिबिटर जो होता है उसका एग्जांपल क्या हो गया? एकार्बोज। इसका मतलब क्या हुआ? ये मान लीजिए कि आपका ये इंटेस्टिनल सेल्स है, ये मान लीजिए इंटेस्टिनल सेल्स है, ठीक है। ये मान लीजिए आपका इंटेस्टाइन है, ठीक है। सॉरी सेम कलर हम यूज कर रहे हैं, हम कलर चेंज नहीं कर रहे। तो यहाँ पे इस जगह पे यहाँ पे अल्फा ग्लूकोसिडेज मॉलिक्यूल एंजाइम पाया जाता है। अल्फा ग्लूकोसिडेज कहाँ पे पाया जाता है? देखो विलाई के जस्ट बगल में, ऊपर में, राइट।
अब मान लो इसका काम क्या है, it helps in the transportation of the glucose, glucose का एंट्री हेल्प करता है, ठीक है, और फ्रुक्टोज उसका एंट्री को क्या करता है, हेल्प करता है। अगर ये नहीं रहेगा तो क्या होगा, एंट्री नहीं होगा, तो दीज आर एंट्री इनहिबिटर। तो अल्फा ग्लाइकोसिडेज इनहिबिटर जो है अकारबोज, उसका काम क्या होगा, यहाँ से वो रेक्टम से, रेक्टम से जो स्टूल होता है पॉटी, ठीक है, वहाँ से तुम्हारा ग्लूकोज को बाहर फेंक देगा, ठीक है, फिर मीठा मीठा खुशबू आएगा। अब हम ज्यादा कुछ बोलना नहीं चाहेंगे, तुम लोग हंस सकते हो। खैर, टाइप टू diabetes मेलाइटस जो होता है, it is because of the peripheral resistance of the to the insulin, peripheral resistance to the insulin. Drug of choice क्या है, मेटफॉर्मिन। पहली बार कोई भी डायग्नोज होता है तो उसका क्या होता है, मेटफॉर्मिन सबसे पहले दिया जाता है, ठीक है। और सेकेंड लाइन ट्रीटमेंट क्या है, ओरल हाइपोग्लाइसेमिक एजेंट्स, इसके बारे में डिस्कस करेंगे। और अगर, अगर मान लो, अगर मान लो कि एकदम रेजिस्टेंट है, रेजिस्टेंट है, काम नहीं कर रहा है, तो यहाँ पे एक नया दवाई है, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, हाइड्रोक्सीक्लोरोक्वीन। क्या बात करते हैं सर, पूरा वर्ल्ड में झगड़ा हो गया ये हाइड्रोक्सीक्लोरोक्वीन को लेकर, और आप क्या बोल रहे हैं, रेजिस्टेंट diabetes मेलाइटस में हम क्या दवाई देते हैं, हाइड्रोक्सीक्लोरोक्वीन। ये पाइपलाइन में है। मेरा जो थीसिस है अभी जो बन रहा है, जिसपे हम काम करना चाहते हैं, वो उसमें से एक मॉलिक्यूल हाइड्रोक्सीक्लोरोक्वीन भी है, ठीक है, इसको रेजिस्टेंट diabetes मेलाइटस में दिया जाता है, हम लास्ट में इसको डिस्कस करेंगे, ठीक है। और <clears throat> मतलब उसके बाद जो है हम लोग अगर कुछ काम नहीं करेगा तो इंसुलिन बाबा की जय हो, कुछ नहीं होगा तो इंसुलिन दे के खत्म करो, या इमरजेंसी कंडीशन में तुरंत सर्जरी करवाना तो क्या देंगे हम, इंसुलिन, ठीक है। तो एक सेकेंड, या अब ये हो गया। अब देखो एक टर्म आता है मेटाबॉलिक सिंड्रोम। मेटाबॉलिक सिंड्रोम मतलब क्या होता है, देखो भाई इसमें तुम्हारा ग्लूकोज बढ़ेगा, वेरी गुड, लिपिड भी बढ़ गया, वेरी गुड, साथ में ब्लड प्रेशर भी बढ़ गया। और क्या होगा, एथेरोस्क्लेरोसिस का, एथेरोस्क्लेरोसिस का चांस भी बढ़ जाएगा। What do you mean by atherosclerosis? Atheroma, atheroma formation करवाएगा। एथेरोमा, सर ये क्या उल्टा पुल्टा चीज बोल रहे हैं, ये एथेरोमा क्या होता है? तो ये जो ब्लड वेसल्स है, ये जो ब्लड वेसल्स है हमारा, इसमें एक क्लॉट बन जाता है, यहाँ पे डिपोजिशन हो जाता है, ठीक है। और जब यहाँ पे वो डिसॉल्व नहीं हो पाता है, फैटी टिश्यू मान लो यहाँ पे आ गया, क्लॉट नहीं सॉरी, फैटी टिश्यू तुम्हारा आ गया, और यहीं पे तुम्हारा फिर क्या हो जाएगा, कैल्शियम का, फिब्रिन का, सबका डिपोजिशन शुरू हो जाता है, ठीक है। और डिपोजिशन होने से क्या होता है, ये बड़ा होते जाता है और धीरे धीरे इसको ऑक्लूड कर देता है। तो नॉर्मल जो मेरा ब्लड प्रेशर था, नॉर्मल जो ब्लड का फ्लो था, वो क्या हो जाएगा, यहाँ ऑब्स्ट्रक्ट हो जा रहा है, तो यहाँ पे कम ब्लड जाएगा, तो उससे क्या होगा, इस्कीमिया होगा।
मतलब बाहर का सेल बोलेगा कि अरे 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 हमको तो यहाँ पे खून नहीं मिल रहा है, और यहाँ वाला सेल बोलेगा हमको तो बहुत खून मिल रहा है क्योंकि यहाँ ब्लड रुक गया, सारा खून यही, सारा यही खा जाएगा न्यूट्रिएंट, तो इसको न्यूट्रिएंट ही नहीं मिलेगा, बहुत रोएगा ये, तो क्या होगा, इस्कीमिया होगा, पेन होगा, ठीक है। तो हार्ट अटैक जो हम लोग बात करते हैं, हार्ट अटैक, ठीक है, वो नॉर्मल भाषा में दिल टूटना, मतलब दिल में दर्द होना जो भी है, है ना। एंजाइना जो चीज बोलते हैं, एंजाइना, एंजाइना मीन्स होता है पेन, एंजाइना मीन्स होता है पेन, और पेन होता है तो it is a sign of ischemia, मतलब ब्लड हमारा कम जा रहा है। इस्कीमिया नाम ही है, इमिया मतलब ब्लड, इस्क मतलब कम, मतलब लाइफ में सबका इस कम ही रहता है। खैर खैर ये सब बात हम लोग नहीं करेंगे यहाँ पे, तो इस पे हम लोग कभी और चर्चा किया करेंगे, ठीक है ना, अभी फेब्रुअरी आने वाला है। तो अब देखो यहाँ पे एंटी डायबिटिक ड्रग्स, अब हम इसके बारे में डिस्कस करते हैं, ठीक है। What are anti diabetic drugs, इसके बारे में हम लोग डिस्कस करने जा रहे थे। सबसे पहले ना तुम लोग हमेशा ये चीज पे आके अटक जाते हो बहुत लोग, H B one A C, sir ये क्या चीज है, ये हीमोग्लोबिन के साथ ही का ए वन सी सब लिख देता है। तो देखो इंपॉर्टेंट चीज क्या है जानना कि जब हमारा ब्लड वेसल में जब तुम्हारा ग्लूकोज का संख्या बहुत ज्यादा बढ़ा हुआ रहेगा, बहुत ज्यादा ग्लूकोज रहेगा, उससे क्या होता है ना, जो हीमोग्लोबिन होता है ना आरबीसी में के साथ में, ठीक है, उसका ग्लाइकेशन हो जाता है, ठीक है। तो इसको हम लोग बोलते हैं ग्लाइकेटेड हीमोग्लोबिन, ठीक है। तो ये क्या दिखाता है, ये एच बी वन ए सी क्या दिखाता है, ये ये दिखाता है कि हमारा ब्लड वेसल्स में जो ग्लूकोज था वो कितना दिन से ज्यादा था, कितना दिन से, मतलब कितना दिन का ये पुराना DIABETES है, अनट्रीटेड DIABETES है, एच बी वन ए सी उस चीज को दिखाता है। अब समझ में आया? कोई डॉक्टर तुमको बोलेगा कि नहीं नहीं अपनी नानी को, मम्मी को, पापा को, दादा को एच बी वन ए सी करवाओ, तो वो क्या चीज देखना चाहता है कि कितना सालों से तुम्हारे जो रिलेटिव है उनके बॉडी ब्लड में तुम्हारा ग्लूकोज का संख्या ज्यादा रहा है, समझ में आ रहा है? और वो फिर क्या हो जाएगा, हीमोग्लोबिन को जाके ग्लाइकेट कर देगा, ठीक है। उसी तरह और भी बहुत सारे अभी नए नए अभी आ रहे हैं जिसमें हम लोग रिसर्च कर रहे हैं, जान रहे हैं इसके बारे में, ठीक है। वो तुम लोग आज से पांच साल के बाद पढ़ोगे, उतने ज़्यादा डिटेल में तुम लोग कभी जानने का जरूरत नहीं है, बट एच बी वन ए सी जान के रखना यही है। तो हमारा एंटी डायबिटिक ड्रग का क्या टारगेट रहेगा कि भैया हमारा जो ब्लड वेसल्स है उसमें हमको ग्लूकोज का संख्या क्या करना पड़ेगा, कम करना पड़ेगा। काहे कम करना पड़ेगा? अगर कम नहीं करेंगे तो ये तो बढ़ते रहेगा, ये दिखेगा कि नहीं तो बढ़ ही रहा है, है ना। तो टारगेट हमारा रहेगा कम करना, लेकिन अगर बढ़ा हुआ रहेगा तो हमारा इन्फेक्शन का चांस बढ़ जाएगा, ठीक है। कोई भी अल्सर उल्सर है तो उसका हीलिंग धीरे हो जाएगा, ठीक। और क्या होगा, और तुम्हारा बोले इन्फेक्शन का चांस बढ़ जाएगा, ये हीलिंग कम हो जाएगा। और क्या होगा, तुमको मल्टीपल प्रॉब्लम्स होंगे, macro complications and micro complications. इसका मतलब Diabetes जो होता है, ध्यान से रखना बाबू, सुनते रहो, Diabetes जो होता है उससे होता है डिमेंशिया, ये हम बताए थे थोड़ा सा। Diabetes जो होता है उससे होता है क्या, डिसरिथमिया, ये भी प्रॉब्लम हो सकता है। क्यों? बिकॉज प्रो एक तरह का प्रोथ्रोम्बिन स्टेट बना देता है बॉडी में, ठीक है। और क्या करता है Diabetes? डिसफंक्शन, मतलब डिसफंक्शन, इसका मतलब डाउन, राइट। तो मेल में इरेक्टाइल डिसफंक्शन करता है, मेल में। फीमेल में क्या करता है? डिक्रीज इन द लिबिडो, ठीक है, जो ये रहता है वो कम हो जाता है, ठीक है, सेक्स अपील कम हो जाता है, ठीक है ना। तो Diabetes बहुत जगह काम करता है। मैक्रो में कहाँ पे काम करेगा? आई में काम करेगा। आई में क्या करेगा तुम्हारा, वहां पे नए नए वेसल्स बनाना स्टार्ट करेंगे, नया वेसल बनेगा, है ना, वैस्कुलराइजेशन बढ़ा देगा, ठीक है ना। तो वहां पे ब्लाइंडनेस आ जाता है, देखने में दिक्कत होता है, कैटरैक्ट फॉर्मेशन आ जाता है, कैटरैक्ट फॉर्मेशन आता है, है ना, बहुत सारे प्रॉब्लम्स आता है। फिर तुम्हारा किडनी में क्या करेगा, किडनी में जाके पूरा किडनी को डैमेज करेगा और वहां पे तुम्हारा प्रोटीन्यूरिया होने स्टार्ट हो जाएगा, नेफ्रोपैथी में चला जाएगा, एक्यूट किडनी इंजुरी हो जाएगा। फिर Diabetes क्या करेगा तुम्हारा, चला जाएगा तुम्हारा नर्व में, नर्व को क्या करेगा जाके, उसको पूरा जो नर्व का जो इंसुलेटेड जो पूरा प्रॉपर्टी था वहां पे जाके पूरा जाके ग्लूकोज क्या करेगा, फैट को भी जमा कर देगा और खुद भी जमा हो जाएगा। तो उसका नर्व कंडक्शन क्या हो जाएगा, स्लो हो जाएगा। तो क्या हो जाएगा, तो बगल वाले सेल का जो तुम्हारा जितने भी छोटे छोटे कैपिलरीज थे वहां पे भी क्या हो जाएगा, थोड़ा थोड़ा एथेरोस्क्लेरोमा के जैसे डिपॉजिट हो जाएगा तुम्हारा। यहाँ पे ब्लड वेसल्स में के आसपास तुम्हारा क्या होगा कि हमारा जो ब्लड पहुंचना था वो नहीं पहुंचेगा, तो वहां पे क्या होगा, इस्कीमिया होगा। फिर क्या होगा, न्यूरोपैथिक पेन, न्यूरोपैथिक पेन, ठीक है। तो न्यूरोपैथी होती है। तो macro complications and micro complications, diabetes में हर तरह की चीज मिलेगी, जो चाहिए वो मिलेगा, ठीक है। चलो ये चीज जान गए, ठीक है। बहुत कुछ कुछ इंपॉर्टेंट चीज है। अभी हम तुमको एक ऐसा चीज बताने जा रहे हैं जो तुम लोग भले शायद नहीं सुने होंगे, बट इसको जान के रखना। Diabetes इंड्यूस अनीमिया, जो लोगों को Diabetes होती है उनमें अनीमिया भी होता है। ये बात बहुत कम लोग इसको डिस्कस करते हैं और ये बहुत हॉट टॉपिक है डिस्कशन का। हम लोग ब्लड हीमोग्लोबिन लेवल कभी चेक नहीं करते हैं, बट जो फीमेल जो डायबिटिक होती है उनमें हीमोग्लोबिन या क्या मेल में भी इवन हीमोग्लोबिन बहुत कम रहता है, उससे मल्टीपल प्रॉब्लम्स होते हैं और हम लोग उसको ऐसे नजरअंदाज कर देते हैं। मेटफॉर्मिन, मेटफॉर्मिन जो हम लोग डिस्कस किए थे, मेटफॉर्मिन, ये हमारा मेटफॉर्मिन, It is not a very good molecule even, हम लोग इसको ड्रग ऑफ चॉइस के रूप में यूज करते हैं। बट मेटफॉर्मिन जो होता है वो विटामिन बी ट्वेल्व का डेफिशिएंसी करवाता है, और विटामिन बी ट्वेल्व का डेफिशिएंसी करा के ये मेगालोब्लास्टिक अनेमिया करवाता है, ठीक है, मेगालोब्लास्टिक एनीमिया। और मेटफॉर्मिन का सबसे बड़ा साइड इफेक्ट क्या है? गैस्ट्रिक इरिटेशन, नोसिया, वॉमिटिंग, ठीक है, गैस्ट्रिक इरिटेशन बहुत ज्यादा बहुत इंपॉर्टेंट है ये, क्योंकि ये सबसे कॉमन ड्रग है और कॉमन ड्रग का साइड इफेक्ट जरूर पूछा जाता है, तो ये सब जान के रखना। विटामिन बी ट्वेल्व का डेफिशिएंसी, मेगालोब्लास्टिक एनीमिया हो गया, गैस्ट्रिक इरिटेशन, नोजिया, वॉमिटिंग, है ना, ये सब तो होता ही है, ठीक। और तुम्हारा और साथ में क्या करता था? लैक्टिक एसिडोसिस। क्या करता था? लैक्टिक एसिडोसिस। अब यहाँ पे देखो, अगर हम बोले कि भैया हमारा H B one A C level को हमको कम करना है, तो सबसे पहले क्या दवाई देंगे हम? इंसुलिन, क्योंकि इंसुलिन क्या करेगा? ग्लूकोज का सीधा एब्जॉर्प्शन करवा देगा, क्योंकि ग्लूट फोर का क्या करेगा? ग्लूट फोर का कंसंट्रेशन ब्लड में कम कर देगा, सॉरी ग्लूट फोर का बढ़ा देगा, तो ग्लूट फोर को अगर बढ़ा देगा तो ग्लूकोज क्या होगा? फटाफट फटाफट करके सेल के अंदर चला जाएगा, ठीक है ना। तो इंसुलिन जो है it maximum H B one A C को कौन कम करता है? तो इंसुलिन। उसके बाद आता है सल्फोनाइल यूरिया, ठीक है। अभी हम लोग सब डिस्कस करेंगे, what is sulfonyl urea, what is insulin, what are insulin preparation, है ना, ये सब सब डिस्कस करेंगे। और फिर तुम्हारा, और हम लोग एच बी वन ए सी कम करने क्या देखेंगे? ओरल हाइपोग्लाइसेमिक एजेंट्स, ठीक है ना, उसको एंटी हाइपरग्लाइसेमिक एजेंट्स भी बोलते हैं, ठीक है। इंसुलिन के बारे में हम लोग पढ़ ही दिए थे, इलेवेंथ डॉग का नाम हम बताए ही थे तुमको, मार्जोरी, ठीक है ना। इसके बारे में मेरे स्टेटस में भी मैंने थोड़ा सा कुछ डाला है आज सुबह, क्योंकि हंड्रेड ईयर्स हम सेलिब्रेट कर रहे हैं इंसुलिन का, ठीक है। तो आज मैं इसको पढ़ाने वाला था, इसीलिए मैं सुबह ही स्टेटस डाला था, उसमें तुम वो डॉग को भी देख सकते हो मेरे स्टेटस में, मेरा नंबर तो है ही तुम लोग के पास, ठीक है। तो फिर भी लिख दे रहे हैं, अगर कोई सेव नहीं किया होगा तो सेव करके देख सकते हो, जो भी है, या फिर नेट पे सर्च कर लेना मार्जोरी क्या है या डॉग देखना है हमको। इंसुलिन प्रिपरेशन जो होते हैं वो दो तरह के होते हैं, एनिमल इंसुलिन और ह्यूमन इंसुलिन। ये बहुत इंपॉर्टेंट है, एनिमल इंसुलिन और ह्यूमन इंसुलिन, ठीक है। तो ये बीफ पॉर्क ये सब लिखा रहता है, बट एक्चुअली पहले हॉर्स में बनता था, क्यों झूठ बोले, हॉर्स में बनता है, लेकिन आजकल हम लोग ये इसमें बनाते हैं, ठीक है। ह्यूमन इंसुलिन जो होता है वो एक्चुअली ह्यूमन में नहीं बनता है, इट रिकम्बिनेंट डीएनए टेक्नोलॉजी से वो ई कोलाई में बनता है या ईस्ट में बनता है, ठीक है। सबक्यूटेनियस देते हैं, उसमें एब्जॉर्प्शन रेट बहुत अच्छा रहता है, ठीक है ना, और जो एडवर्स इफेक्ट है वो भी प्रेडिक्टेबल है, इसलिए टेंशन नहीं है। एनुअल इंसुलिन में प्रॉब्लम क्या है, भले वो बीफ का हो या पॉर्क का हो, उसमें इसमें कुछ अमाइनो एसिड का डिफरेंस होता है, ठीक है। जानना इंपॉर्टेंट क्या है, उसके एग्जाम्पल, ये बहुत इंपॉर्टेंट है बाबू। अगर इसको कोई समझ गया ये एनिमल इंसुलिन है, तो ये बहुत तुम लोग को काम देगा लाइफ में। का है, रेगुलर इंसुलिन होगा या तुम्हारा न्यूट्रल प्रोटामिन, हैगेड्रॉन, ठीक है, या लेंटे इंसुलिन होगा, उसमें ना होता है तुम्हारा एलर्जिक रिएक्शन। यहाँ हो जाएगा तुम्हारा एडीआर का काम, एडवर्स फार्माकोविजिलेंस, PHARMACOLOGY इसका काम आ जाता है तुम्हारा पूरा फार्मेसी डिपार्टमेंट का, फार्मेसी PHARMACOLOGY डिपार्टमेंट का काम आ जाता है, ठीक है। इंसुलिन का तुम्हारा रूट ऑफ एब्जॉर्प्शन क्या है, ओरल दोगे तो क्या होगा, ये पेप्टाइड है, पेप्टाइड तुम्हारा क्या हो जाएगा, डाइजेस्ट हो जाएगा, ब्लड ब्रेन बैरियर को क्रॉस नहीं कर पाता है, प्लेसेंटा को भी क्रॉस नहीं कर पाता है। तुमको पता है जीडीएम में ये क्या है, जेस्टेशनल DIABETES मेलाइटस में ये ड्रग ऑफ चॉइस है, ठीक है। सेल मेम्ब्रेन को क्रॉस नहीं कर पाता है, ठीक है। इंजेक्टेबल जनरली रहता है, सबक्यूटेनियस या फिर आईवी, ठीक है ना। तो सबक्यूटेनियस हम लोग बहुत मतलब जितने भी इंसुलिन है सब लोग हम लोग वैसे ही देते हैं, तो ड्यूरेशन ऑफ एक्शन के साथ उसका ये चेंज होता है, उसका एक्चुअली नेम, ठीक है। तो अल्ट्रा शॉर्ट, शॉर्ट, इंटरमीडिएट है ना, और लॉन्ग, ऐसे करके नाम होता है, हम उसमें आएंगे। उससे पहले तुमको एक चीज बताना जा रहे हैं, बहुत इंटरेस्टिंग है ये। नेजल फॉर्म ऑफ हम लोग इंसुलिन आजकल यूज कर रहे हैं, जिसको हम लोग बोलते हैं एफ्रीजा, ठीक है। इसके बारे में जानो, एफ्रीजा, ठीक है। प्रॉब्लम क्या है, अकेले ये बेचारा ज्यादा काम नहीं कर सकता है, इसको किसी का हेल्प का जरूरत है। मान लो किसी ने नॉर्मल वो इंसुलिन लेते रहता था, ठीक है, बट किसी ने किसी तरह से लगा उसको कि यार मेरा तो शुगर लेवल कंट्रोल नहीं हो रहा है, ठीक है, और मैं शायद इंसुलिन का कम डोज मैंने ले लिया, कम यूनिट का, वो तुरंत क्या करेगा, इनहेलेशनल या नेजल रूट से वो एफ्रीजा को ले लेगा। ये अकेले कभी काम नहीं करेगा, but it is just a supplement, ठीक है। तो ये बात जान के रखो, ठीक है। आईवी, आईवी जो रूट है सबक्यूटेनियस हो गया और आईवी हो गया, तो आईवी में हम लोग रेगुलर इंसुलिन यूज करते हैं, ठीक है ना। और ये सब बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है। एक सेकंड रुको, एफ्रीजा में एक चीज और लिखा हुआ था यहाँ पे, it before meal to control the PPH, post prandial hyperglycaemia. PPH का देख लेना, ये पोस्टपार्टम हेमरेज नहीं है, this is not gynae department, okay, postpartum haemorrhage नहीं है, दिस इज पोस्ट पोस्टपार्टम नहीं, सॉरी, पोस्ट प्रैंडियल हाइपरग्लाइसीमिया, ठीक है। और उसको हम लोग लॉन्ग इंजेक्टेबल जो ड्रग्स है इंसुलिन, उसके साथ हम लोग यूज करते हैं। हम लोग यहाँ डिस्कस कर रहे थे तुम्हारा सबक्यूटेनियस वाला, सबक्यूटेनियस में ध्यान से देखना, अल्ट्रा अल्ट्रा शॉर्ट, अल्ट्रा शॉर्ट में तुम्हारा नाम है तुम्हारा एल ए जी, लिस्प्रो, एस्पार्ट और ग्लूसिन। ध्यान से अगर देखोगे ना, यहाँ पे तुमको अमाइनो एसिड का नाम आएगा, देखना उसमें, ठीक है, ठीक है। देखो लाइसिन, प्रोलीन, एस्पार्टेट है ना, और देखो यहाँ पे ग्लूसिन, लाइसिन, ठीक है, ग्लाइसिन और लाइसिन। तो मेरा <clears throat> बोलने का मतलब है यहाँ पे सिर्फ अमाइनो एसिड का हेरा फेरी होता है, क्या होता है, हेरा फेरी, ठीक है। और उससे तुम्हारा क्या होता है, पूरा का पूरा नेम ही तुम्हारा चेंज हो जाता है, ठीक है। तो अल्ट्रा शॉर्ट एक्टिंग जो होता है वो तीन घंटा का होता है, ठीक है। शॉर्ट एक्टिंग जो होता है वो छह घंटा का होता है, ठीक है। और इंटरमीडिएट टाइप का जो होता है वो तुम्हारा होता है एनपीएच, शॉर्ट होता है रेगुलर, है ना। तो ये सब तुमको, ये डेटा तुमको याद रखना होगा। हम जितना भी तुमको पढ़ा दे, जितना भी हम तुम्हारा कुछ भी बोल दे, तुमको वो याद रखना होगा, है ना। लॉन्ग में नाम जान के रखो, डेटेमिर, ग्लार्जिन और डेग्लूडेक। डेग्लूगेट जो है ये अभी नया मार्केट में आया है, ये लॉन्गेस्ट है, ठीक है। 42 आवर्स, सोच रहे हो, 42 आवर्स, 22 4 प्लस, ठीक है ना, 24 कितना होता है, 48, ठीक है ना। 6 घंटा इसमें कम कर दो, 6 घंटा के लिए तो हम लोग कुछ और दे देंगे, 6 घंटा के लिए हम लोग रेगुलर दे देंगे, तो 6 घंटा रेगुलर देके एक इंसुलिन रेगुलर का दे दिए, तो मेरा मेरा दो दिन तक हमको कुछ लेने की जरूरत ही नहीं है। ऐसे करके हम लोग मिक्स एंड मैच करके हम लोग रेजिमेंट बनाते हैं, ठीक है। अल्ट्रा शॉर्ट में तुम्हारा इस तरह से मोनोक्लोनल कंपाउंड होते हैं इंसुलिन का, ठीक है ना, बहुत जल्दी एब्जॉर्ब हो जाता है। रेगुलर में बीच में जिंक होता है, ये सब याद रखना। एनपीएच में नाम ही है तुम्हारा, प्रोटामिन रहता है बीच में, ठीक है ना। और लेंटा जो लेंटे इंसुलिन जो है बात बोल रहे हैं, उसमें थर्टी परसेंट सेमी लेंटे है और सेवेंटी परसेंट अल्ट्रा लेंटे होता है, राइट। और यहाँ पे अलग अलग टाइप से बताया गया है तुम्हारा कि सेमी लेंटे जो है तो वो शॉर्ट होता है, अल्ट्रा लेंटे लॉन्ग होता है, और इस तरह से तुम्हारा कैसे देते हैं इसके बारे में हम लोग डिस्कस मतलब दिया हुआ है, राइट। बेजल इंसुलिन जो होता है ये मॉनिटर करना और ये जानना बहुत जरूरी होता है, क्योंकि तुम्हारा जो पोस्ट प्रैंडियल जो आ, मतलब हाइपरग्लाइसीमिया है उसको कंट्रोल करने के लिए हम लोग को आ, देखना होता है। क्योंकि बेसल इंसुलिन जो होता है कि देखो जितने भी तुम्हारे प्रोसेसेस होते हैं, ठीक है, टूटने वाले प्रोसेस, उसको इनिबिट करता है। इसको मेंटेन करके रखना बहुत जरूरी है। स्पाइक्स आते रहे बट ये मेंटेन रहे, ये नीचे नहीं आना चाहिए, ठीक है। और मतलब ये जो तुम्हारे स्पाइक्स आ रहे हैं वो जनरल क्यों आ रहे हैं, क्योंकि हम खाना खाए, खाना खाए बढ़ गया, फिर लेकिन नॉर्मल आ गया, नॉर्मल से नीचे नहीं जाना चाहिए, ठीक है। तो ये सब चीज जान के रखो, और ये सब उतना ज्यादा डिटेल में तुम लोग को नहीं जानना है, पढ़ना, ठीक है। कुछ अभी दिमाग में एक बार में जाएगा भी नहीं ये सब, है ना। लिस्प्रो इस टू एन एच ये सब क्या होता है, regular N H N P H क्या होता है ना, ये सब तो तुम लोग तो पढ़ोगे तब तुमको समझ में आएगा कि हाँ भाई चलो इसको हम लोग और डिटेल में और अच्छे से पढ़ सकते हैं। तो यूजेस ऑफ इंसुलिन हम लोग डिस्कस कर चुके थे। सबक्यूटेनियस इंजेक्टेबल पेन के रूप में आता है, पंप्स आता है, ये सब के बारे में फोटो देके समझाए थे। इमरजेंसी में डायबिटिक कीटोएसिडोसिस में यूज कर सकते हैं, अभी बताए थे टाइप वन में हम लोग यूज करते हैं, जीडीएम में यूज करते हैं, ठीक है। और तुम्हारा डायबिटिक एसिडोसिस में नोजिया वॉमिटिंग भी होती है, डायरिया भी होता है, कीटोन बॉडी बढ़ जाता है, बताए थे तुमको कैसे बढ़ता है कीटोन बॉडी।
है ना। फैटी एसिड सिंथेसिस बढ़ जाता है, उससे क्या होता है, कीटोन बॉडी का फॉर्मेशन भी बढ़ जाता है। तो सबसे पहले हम लोग फ्लूइड देंगे, उसके बाद रेगुलर इंसुलिन देके हम लोग उसको कंट्रोल करेंगे अगर डायबिटिक कीटोएसिडोसिस होता है। इसमें तो बाबू तुमको अलग क्लास ही लग जाता है पूरा का पूरा, ठीक है, उतना बताना भी पॉसिबल नहीं है। इमरजेंसी हाइपरकैलेमिया नॉर्मल लेवल होता है तीन से पाँच, पाँच, five point five, three point five to five point five, five point five से ज़्यादा होगा तो हाइपरकैलेमिया, ठीक है, लिखा हुआ है यहाँ पे। तो उससे कार्डियक अरेस्ट हो सकता है, डेथ हो सकता है। उसको बचाने के लिए तुरंत हम लोग कैल्शियम ग्लूकोनेट देते हैं। तो हार्ट को क्या करेगा, स्टेबलाइज करेगा। कैल्शियम का काम होता है stabilising the membrane of the heart, ठीक है ना। बट यहाँ पे हम लोग कोरोनिक अल्कोहलिक को हम नहीं देंगे, काहे, क्योंकि उसमें ग्लाइकोजन रिजर्व होता ही नहीं है। जब ग्लाइकोजन रिजर्व नहीं होता है, ठीक है, तो यहाँ पे कैल्शियम ग्लूकोनेट का कोई काम नहीं है। कैल्शियम तो मेम्ब्रेन स्टेबलाइज कर दिया, लेकिन यहाँ तो ग्लूकोनेट भी दे रहे हैं ना, तो यहाँ पे इसका कोई रोल नहीं है, क्योंकि ग्लाइकोजन जब नहीं है इसको वो तोड़ेगा ही नहीं, ठीक है। अच्छा, उसके बाद हम क्या बताना चाह रहे थे, इंसुलिन और डेक्सट्रोज को साथ में देते हैं, क्योंकि इंसुलिन से तुम्हारा पोटेशियम और ग्लूकोज दोनों ही कम होता है ब्लड में, ठीक है ना। एक तरफ अगर मान लो अगर हम पोटेशियम का लेवल को कंट्रोल में कर रहे हैं तो मेरा ग्लूकोज भी कम हो जाएगा, तो साथ में डेक्सट्रोज दे दो। अगर मान लो ग्लूकोज का लेवल कम कर रहे हैं तो पोटेशियम का अगर का लेवल भी कम हो जाए तो हम लोग पोटेशियम सप्लीमेंट देते हैं, ठीक है। साथ में अगर हाइपर इमरजेंसी हाइपरकैलेमिया अगर हो जाता है, पोटेशियम लेवल बढ़ जाता है, हम लोग लूप डाययूरेटिक्स भी देते हैं, क्योंकि वो पोटेशियम को क्या करता है, पेशाब से निकाल देगा तुम्हारे बाहर, ठीक है ना। और सोडियम बाइकार्बोनेट भी देते हैं, जो सोडियम पोटेशियम के अपोजिट काम करता है, और तुम्हारा बाइकार्बोनेट जो है उसको पूरा जो एसिडोसिस हो रहा है उसको बैलेंस करेगा, ठीक है ना। तो ये जान के रखना, क्योंकि पोटेशियम जो है वो तुम्हारा हाइड्रोजन के साथ काम करता है, और जहां पोटेशियम गया वहां पे हाइड्रोजन भी जाएगा, जहां हाइड्रोजन जाएगा वहां एसिडोसिस होगा, ठीक है। तो सोडियम क्या करेगा, पोटेशियम को काउंटर करेगा, और बाइकार्बोनेट क्या करेगा, वो एसिडोसिस को काउंटर करेगा। ये सब तो सर टिपिकल चीज है, एक बार में दिमाग में जाता भी नहीं है, जान के रखो। अल्टीमेटली अगर हमको पोटेशियम बाहर से निकालना है या कोई भी आयन बाहर निकालना है, हम लोग हीमोडायलिसिस करवा देते हैं। क्या करते हैं, डायलिसिस। साइड इफेक्ट क्या है, इट इज द हाइपोग्लाइसीमिया, हम लोग इसके बारे में पढ़ चुके हैं, बहुत बार डिस्कस भी कर चुके हैं, ठीक है ना। प्रोप्रानोलोल क्या करता है, it mask the symptoms of the hypoglycaemia except the sweating, ठीक है, इसके बारे में भी हम लोग पिछले क्लास में डिस्कस कर चुके थे। हाइपोकैलेमिया और वेट गेन करवाता है, और लाइपोडिस्ट्रोफी के बारे में भी हम डिस्कस कर चुके हैं, इसके बारे में बार बार डिस्कस करने का कोई मतलब नहीं है, ठीक है। I am giving you one minute break, you can use washroom, drink water, ठीक है, और दिमाग ठंडा करो, क्योंकि ओरल हाइपोग्लाइसेमिक एजेंट्स हम स्टार्ट करने जा रहे हैं। Any doubt you can ask.
सर कैल्शियम ग्लूकोनेट जो हम लोग इंजेक्ट करते हैं आईवी के थ्रू उसका एक बार फिर से मतलब समझाइए, नहीं समझ में आया उसका काम।
हाँ। देखो कैल, हाँ देखो कैल्शियम जो है, कैल्शियम जो है वो हार्ट का मेम्ब्रेन को स्टेबलाइज करेगा, ठीक है। कैल्शियम का पढ़े हो पोटेंशियल किस तरह से काम करता है?
ये सर वो एक्शन पोटेंशियल जब जनरेट होता है तो कैल्शियम जो मेम्ब्रेन के मेम्ब्रेन में इन करता है उसके कारण वो नेक्स्ट को जंप करने में हेल्प करता है।
हाँ ये ये हाँ अच्छा देखो ये ये जो हम बना रहे हैं ये ये फोटो देखे हो पहले? ये, ये कार्डियक पोटेंशियल का, तो देखो यहाँ पे यहाँ, हाँ ये देखो सोडियम अंदर जाता है यहाँ पे,
हाँ। हाँ ये ये इसके बारे में पढ़ा है। हाँ तो एक थ्रेशोल्ड को गेन करता है तो वो ऊपर जाएगा।
ठीक है, गेन करता है। हाँ आ देखो यहाँ पे पोटेशियम देखो बाहर, पोटेशियम बाहर जाता है और कैल्शियम।
जी। जी।